हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं चंदन आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल MATHMAKER पर अभिनंदन करता हूं। आज की क्लास में हम लोग क्लास टेंथ का Geography का A to Z objective question देखने वाला है, जिसमें हम लोग का सबसे फर्स्ट चैप्टर रहेगा भारत संसाधन एवं उसका उपयोग रहेगा। ठीक है, तो चलिए इसी से हम लोग पूरा इसमें का पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कवर करेंगे। उसके बाद में नेक्स्ट को हम लोग देखते जाएंगे, चैप्टर बाई चैप्टर वाइज हम लोग इसमें देखते चलेंगे। चलिए, तो सबसे फर्स्ट में आपका आता है क्वेश्चन, सबसे फर्स्ट में आपका क्वेश्चन आता है क्वेश्चन आता है कि गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो गुजरात में स्थित है। ठीक है, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो रियो डी जेनेरियो में हुआ था। ठीक है, उसके बाद में तीन नंबर क्वेश्चन आपका आता है कि बांध को आधुनिक भारत का मंदिर किसके द्वारा कहा गया था? बताइए, बांध को आधुनिक भाषा का मंदिर किसके द्वारा कहा गया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा गया था। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कहा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग, तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए यहाँ पर चलाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मरुस्थलीय मृदा कहाँ पर मिलता है? मरुस्थलीय मृदा कहाँ पर मिलता है? तो आपको बता दें कि राजस्थान में मिलता है। ठीक है, मरुस्थलीय मृदा कहाँ मिलता है? तो राजस्थान में मिलता है। निम्नलिखित में से कौन सा अनवीकरणीय संसाधन है? इसमें से सौर ऊर्जा हो गया, जीवाश्म ईंधन हो गया, जल विद्युत हो गया और पवन ऊर्जा हो गया। तो इसमें से आपका जीवाश्म ईंधन कौन हो जाएगा, जो अनवीकरणीय संसाधन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ पर हुआ था? शिलोंग में हुआ था, शिव समुद्रम हुआ था, दार्जिलिंग में हुआ था या अगरतला में हुआ था? चलिए कमेंट करके बताइए आप लोग। दार्जिलिंग में हुआ था। ठीक है, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ पर हुआ था? दार्जिलिंग में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होता था? पहले इसका आंसर रहता कि चेरापूंजी में होता था। ठीक है, लेकिन अब ये नहीं होता है, अब होता है कहाँ पर होता है? तो मासिनम में होता है, जो आपका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्रैंडलैंड आयोग की संबंधित है, किससे संबंधित है? तो समावेशी विकास से, आधारभूत संरचना से, सतत विकास से या आर्थिक विकास से। तो आपका आंसर इसका क्या हो जाएगा? थ्री करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थ्री करेक्ट हो जाएगा, जो सतत विकास से संबंधित है। ठीक है, तो ब्रैंडलैंड आयोग संबंधित किससे से है? तो सतत आयोग से संबंधित है। उसके बाद में आता है सोपानी कृषि किस राज्य में प्रचलित है? हरियाणा में है या पंजाब में है या बिहार का मैदानी क्षेत्र में है या उत्तराखंड में? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसमें बता दें कि उत्तराखंड करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं? बहुत ज़्यादा मात्रा में धरती पर पानी होने के कारण क्या कहते हैं? जल होने के कारण हम उसको नीला ग्रह बोलते हैं। पृथ्वी को क्या बोलते हैं? नीला ग्रह की श्रेणी में रखा गया है। चलिए, बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है? बताइए, पंद्रह परसेंट या सात परसेंट या पच्चीस परसेंट या पाँच परसेंट। कमेंट करके बताइए आप लोग, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सात परसेंट करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? ऑप्शन नंबर वन है आपका केरल, ऑप्शन नंबर दो में है कर्नाटक, ऑप्शन नंबर तीन में है मध्य प्रदेश और ऑप्शन नंबर चार में है उत्तर प्रदेश। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश करेक्ट हो जाएगा, मध्य प्रदेश एम पी हो जाएगा।
जहां पर सबसे ज्यादा मात्रा में क्या है, वन पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस कमीशन ने सतत पोषणीय विकास की अवधारणा प्रस्तुत की है? तो रटलेज कमीशन या लैंड वर्ड कमीशन या ब्रंटलैंड कमीशन या इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, थ्री करेक्ट हो जाएगा, जो क्या हो जाएगा, ब्रंटलैंड कमीशन करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, कोयला किस प्रकार का संसाधन है? नवीकरणीय है या अनवीकरणीय है या जैव है या अजैव है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्या है, अनवीकरणीय है। ठीक है, और नवीकरणीय में क्या आ जाएगा, तो सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ये सब आ जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तटरेखा के से कितने किलोमीटर क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है? तो दो सौ नॉटिकल मील तक सीमा क्षेत्र का अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, समुद्री क्षेत्र में राजनैतिक सीमा के कितने किलोमीटर तक राष्ट्रीय संपदा निहित है? चलिए दस पॉइंट दो किलोमीटर, पंद्रह दशमलव पाँच किलोमीटर या बारह दशमलव दो किलोमीटर या उन्नीस दशमलव दो किलोमीटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बारह दशमलव दो किलोमीटर हो जाएगा। समुद्री क्षेत्र में राजनीतिक सीमा के कितने किलोमीटर क्षेत्र तक राष्ट्रीय संपदा निहित है? तो बारह दशमलव दो किलोमीटर तक सही है। ठीक है, चलिए लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? नवीकरणीय है या जैव है, जैव नवीकरणीय है या प्रवाह है या अनवीकरणीय योग्य है? बताइए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका। तो आपको बता दें कि डी करेक्ट हो जाएगा, अनवीकरणीय योग्य हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पवन ऊर्जा किस प्रकार का संसाधन है? पवन ऊर्जा किस प्रकार का संसाधन है? तो आपको बता दें कि पवन ऊर्जा क्या है, बोलिए, नवीकरणीय संसाधन है, जो खत्म नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? जैसे कि जल ऊर्जा हो गया, पवन ऊर्जा हो गया, ठीक है, हवा से ऊर्जा होता है, जो वाला ऊर्जा हो गया, ये सब के सब क्या है, पवन ऊर्जा की श्रेणी में आता है। तो निम्नलिखित में से बताइए कि आपको प्रवहनीय संसाधन कौन सा है? प्रवहनीय संसाधन नदी हो गया या कोयला हो गया या वन हो गया या पेट्रोल हो गया। तो आपको बता दें कि नदी प्रवहनीय संसाधन के अंतर्गत आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, जल, वन, पवन और खनिज में से बताइए कि इसमें सबसे कीमती अनवीकरणीय संसाधन कौन सा है? जल, वन और पवन या खनिज में से सबसे कीमती कौन हो जाएगा? तो खनिज होता है जो सबसे कीमती के श्रेणी में इसको रखे हुए हैं हम लोग। इनमें से किस प्राकृतिक संसाधन का भंडार सीमित है? बताइए, समुद्री ऊर्जा का या कोयला का या पवन ऊर्जा का या सौर ऊर्जा का। तो बता दें हम आपको कि सबसे सीमित मात्रा में कोयला का भंडार है। ठीक है, जो ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संसाधन के रूप में किसी पदार्थ का अस्तित्व किस पर निर्भर करता है? संसाधन के रूप में किसी पदार्थ का अस्तित्व किस पर निर्भर करता है? मूल्य पर, मात्रा पर, उपयोगिता पर या मूल्यांकन पर। तो हम आपको बता दें कि उपयोगिता पर निर्भर करता है। कौन चीज पर? तो उपयोगिता पर निर्भर करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग का प्रस्ताव किस वर्ष आया था? तो आपको बता दें कि उन्नीस सौ अड़सठ में आया था। इसका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। संसाधनों के विवेकपूर्ण उपयोग का प्रस्ताव किस वर्ष आया था? तो उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सार्वजनिक संस्थान पर बना मंदिर किस प्रकार का संसाधन होता है? व्यक्तिगत संसाधन या सामुदायिक संसाधन या राष्ट्रीय राष्ट्रीय संसाधन या अजैव संसाधन? बताइए, कमेंट कीजिए आप लोग। सार्वजनिक स्थान पर बना मंदिर किस प्रकार का संसाधन होता है? तो हम बता दें आपको कि सामुदायिक संसाधन के अंतर्गत आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, lit limits limits to growth नामक पुस्तक किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? तो उन्नीस सौ बहत्तर आपका ऑप्शन है, या उन्नीस सौ बिरासी है, या पचहत्तर है, या नब्बे में है। तो हम आपको बता दें कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ बहत्तर करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में कौन सा सम्मेलन हुआ था? तो बता दें आपको कि पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। कौन सा सम्मेलन हुआ था? तो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। रियो डी जेनेरियो में कौन सा सम्मेलन हुआ था? तो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, प्रथम सम्मेलन हुआ था जो। राजस्थान में किस संसाधन की कमी है बताइए? सौर ऊर्जा का, जल ऊर्जा का, या पशु ऊर्जा का, या पवन ऊर्जा का? तो वहाँ पर जल संसाधन क्या है, कम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, I P C C intergovernmental panel on climate change का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस नगर में अवस्थित है? चलिए कमेंट कीजिए आप लोग, कौन सा जगह हो जाएगा। तो हम आपको बता दें कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, जेनेवा में करेक्ट हो जाएगा। चलिए I P C C यानी inter government panel on climate change का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो जेनेवा में करेक्ट हो जाएगा। मरुस्थलीय मृदा का निम्नलिखित विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? चलिए मरुस्थलीय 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 मृदा का राष्ट्रीय विस्तार कहाँ से कहाँ तक तक है मृदा का विस्तार? तो आपको राजस्थान में है, ठीक है। क्योटो सम्मेलन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था। क्योटो सम्मेलन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको कि किसने कहा था कि हमारे पास पेट भरने के लिए बहुत कुछ है परंतु पेटी भरने के लिए नहीं है? चलिए बताइए किनके द्वारा कहा गया था? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा बोला गया था हमारे पास में क्या है, पेट भरने के लिए बहुत कुछ है पर पेटी भरने के लिए कुछ नहीं है। चलिए हम लोग ये सब तो देख लिए थे ना, पवन ऊर्जा ये सब हो गया था, इस वाला में आते हैं। हाँ चलिए ये यहाँ से हम लोग फिर बत्तीस नंबर से देखते हैं। चलिए पर्यावरण संरक्षण हेतु पहला विश्व सम्मेलन कहाँ पर हुआ था बताइए? पर्यावरण संरक्षण हेतु पहला विश्व शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो आपको बता दें कि स्टॉकहोम में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? स्टॉकहोम में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसका कथन है कि संसाधन होते नहीं है बनते हैं? किसका कथन है कि संसाधन होते नहीं है बनते हैं? तो आपको बता दें कि जिम जिम्बरमैन के द्वारा कहा गया था। लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? तो अनवीकरणीय संसाधन है। लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? तो अनवीकरणीय संसाधन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि सीमेंट उद्योग का सबसे प्रचुर कच्चा माल कहाँ पर है? तो आपका चूना पत्थर करेक्ट हो जाएगा। कच्चा माल कौन सा है इसमें से? बक्साइड है या ग्रेनाइट है या लोहा है? तो सीमेंट उद्योग में कच्चा माल के रूप में चूना पत्थर का हम लोग प्रयोग करते हैं। कौन चीज़ का प्रयोग करते हैं? तो चूना पत्थर का प्रयोग करते हैं। पर्यावरण संरक्षण हेतु प्रथम विश्व शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ था बताइए? पर्यावरण संरक्षण के लिए तो स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था, ठीक है। और पूछेगा आपको पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था तो बताइए कहाँ पर हुआ था? रियो डी जेनेरियो में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखिए, पंजाब में पंजाब में भूमि निम्नीकरण का निम्नलिखित में से मुख्य कारण क्या है बताइए? गहन खेती है या वर्णोन्मूलन है या अधिक सिंचाई है या अधिक सुचारण है? पंजाब में खेती करने के लिए निम्नीकरण का निम्नलिखित में से कौन सा कारण है? तो आपको गहन खेती करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन पाया जाता है? तो बीस दशमलव पचपन परसेंट भाग में क्या होता है, भौगोलिक क्षेत्र में हम लोग का वन पाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक संसाधन नहीं है? वन, नगर, खनिज या नदियाँ। नगर है जो क्या है, प्राकृतिक नहीं है, लेकिन वही बात कर प्राकृतिक कौन कौन सा है तो वन हो जाएगा, नदिया हो जाएगा, खनिज, ये सब क्या है, प्राकृतिक संसाधन आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए, ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार के संसाधन का उदाहरण है? ज्वारीय ज्वारीय ऊर्जा किस प्रकार के संसाधन का उदाहरण है? तो नवीकरणीय का उदाहरण है, नवीकरणीय का उदाहरण है। किस प्रकार किस प्राकृतिक संसाधन का भंडार सीमित है? खनिज तेल का, सौर ऊर्जा का, पवन ऊर्जा का, जलीय ऊर्जा का। तो सबसे कम मात्रा में क्या है? खनिज तेल ही है, क्या है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग कि सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है बताइए? सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो पुनः पूर्ति योग्य है, हमेशा इसको प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन मानवकृत है, आर्टिफिशियल है, वो खत्म हो जाएगा, अजैव है खत्म हो जाएगा, अचक्रीय है खत्म हो जाएगा। लेकिन बात करें वो है पुनः सौर ऊर्जा निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन है? तो पुनः पूर्ति योग्य संसाधन है, ठीक है। और इसको हम लोग नवीकरणीय के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। उसके बाद में आइए, small in is beautiful, small small is beautiful किन की रचना है बताइए? तो सुमशेर का है। किसका है? सुमशेर का है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए अब हम लोग यहाँ से पढ़ने वाले हैं, कौन चीज़ पढ़ने वाले हैं बताइए? तो यहाँ से हम लोग पढ़ेंगे अब भूमि और मृदा संसाधन से संबंधित जो भी प्रश्न आएगा उसको हम लोग इसमें कवर करने वाले हैं। चलिए, तो भारतीय कृषि का राष्ट्रीय उत्पाद में योगदान कितना परसेंट होता है बताइए? भारतीय कृषि का राष्ट्रीय उत्पाद लगभग कितना परसेंट होता है? तो बता दें आपको कि बाईस परसेंट होता है। कितना परसेंट होता है? बाईस परसेंट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से हम लोग देखेंगे। चलिए चलिए, निम्नलिखित में से खरीफ फसल कौन सा है? इसमें से खरीफ फसल गेहूं है या सरसों है या चावल है या मटर है, इसमें चावल हो जाएगा, ठीक है। ऐसा फसल जिसको रोपा जाता है, छीटा जाता है, वो क्या हो जाएगा? जैसे कि गेहूं, मटर, सरसों, मटर, ये सब क्या हो जाएगा, छीट कर हम लोग फसल करते हैं, तो ये सबको रबी फसल बोलते हैं। और लेकिन जिसको बोने वाला फसल हो जाता है, ठीक है, लेकिन इसको खरीफ फसल के अंदर तो हम लोग रोपनी वाला रखते हैं, जिसमें क्या हो जाएगा आपका चावल करेक्ट हो, जा, हो जाएगा आंसर। चलिए तीसरा का क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सा रबी फसल है, बताइए। रबी फसल इसमें से कौन सा है बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा रबी फसल है? धान है, गेहूं है, केला है या चाय है? तो हम लोग तो बताएं कि ऊपर में से गेहूं, सरसों, मटर ये सब क्या है, खरीफ रबी फसल है, तो रबी फसल इसमें क्या हो जाएगा, गेहूं करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग। चलिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? केरल है या कर्नाटक या मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, मध्य प्रदेश प्रदेश क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में जूट का उत्पादन में कौन सा राज्य सबसे आगे है बताइए। जूट के उत्पादन में सबसे ज़्यादा आगे कौन सा है? तो आपका पश्चिम बंगाल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। पश्चिम बंगाल क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गेहूं के उत्पादन में सबसे आगे कौन सा राज्य है बताइए। गेहूं के उत्पादन में सबसे आगे राज्य कौन सा है? तो आपका उत्तर प्रदेश क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। मध्य प्रदेश तो क्या है, वो वन के क्षेत्रफल है उसमें ज़्यादा, इसलिए वो ज़्यादा है। गरीबी के लिए बात करें तो अपना बिहार सबसे ज़्यादा पिछड़ा राज्य है, ठीक है। इंडस्ट्री की बात करें तो महाराष्ट्र सबसे आगे है, ठीक है। किस राज्य में सीढ़ीनुमा खेती किया जाता है? तो आपको बता दें कि उत्तराखंड में क्या होता है, सीढ़ी नुमा खेती किया जाता है। क्या होता है कि उत्तराखंड में सीढ़ीनुमा खेती किया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग। भारत में पहाड़ों से भारत भारत में पहाड़ों से भरी भूमि का कितना परसेंट पर है? तो तीस परसेंट पर क्या है, पहाड़ है। भारत में पहाड़ों से भरी भूमि का कितना परसेंट है? तो तीस परसेंट है। उसके बाद में चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में कृषि भूमि के विस्तार होने का क्या कारण है? राजस्थान में कृषि भूमि के विस्तार होने का क्या कारण है बताइए। उत्तम बीज का उपयोग या वनोन्मूलन है या सिंचाई की सुविधा में वृद्धि या खाद्यान्न की मात्रा में वृद्धि है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। भूमि का मूल्यांकन उससे किस गुण से नहीं निर्धारित होता है? भूमि का मूल्यांकन उसके किस गुण से निर्धारित होता है बताइए। मूल्य से, आकार से या मिट्टी से या उत्पादकता से। तो आपको भूमि का मूल्यांकन होता है उसका उत्पादकता से निर्धारित किया जाता है। भारत के कुल क्षेत्रफल के कितनी प्रतिशत भूमि पर कृषि की जाती है बताइए। सैंतालीस परसेंट या चौहत्तर परसेंट या सैंतीस परसेंट या सत्ताईस परसेंट। तो आपको बता दें कि सैंतालीस परसेंट भाग पर क्या होता है, कृषि हम लोग करते हैं भारत में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काली मिट्टी किस क्षेत्र में पाया जाता है? छोटा नागपुर पठार महाराष्ट्र में या पंजाब में या केरल में? तो आपको बता दें कि महाराष्ट्र में क्या होता है, काली मिट्टी पाया जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रायद्वीपीय भारत की नदी घाटियों में कौन सी मिट्टी मिलती है? प्रायद्वीपीय भारत में, प्रायद्वीपीय भारत में बात करें तो साउथ साउथ में हम लोग बात कर रहे हैं, नॉर्थ इंडिया नहीं, साउथ इंडिया में, जहाँ पर साउथ का आप लोग फिल्म देखते हैं वहाँ की बात हो रहा है। काली मृदा, लाल, रेतीली या जलोढ़। तो आपको बता दें कि प्रायद्वीपीय भारत में जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है। कौन सा मिट्टी पाया जाता है? तो जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है, ठीक है, अधिक मात्रा में पाया जाता है। भारत में चारागाह के अंतर्गत कितनी भूमि है बताइए? भारत में चारागाह के अंतर्गत कितनी भूमि है? तो आपको बता दें कि चारागाह के लिए मात्र चार दशमलव इकहत्तर परसेंट भाग है जो क्या है, चारागाह के अंतर्गत आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि इनमें से उपाय उपाय भूमि ह्रास के संरक्षण में उपयुक्त हो सकता है। क्या भूमि के ह्रास के अंतर्गत ना, भूमि, यहाँ देखिए भूमि ह्रास संरक्षण में उपयुक्त हो सकता है, तो भूमि को जलमग्न बनाए रखना। चलिए ऑप्शन नंबर वन है ये, और ऑप्शन देखते हैं इसमें क्या क्या है। बाढ़ नियंत्रण और जनसंख्या वृद्धि की दर में तेजी लाना, और उसमें क्या है, निम्न से कोई नहीं। तो आपको बता दें कि बाढ़ आना भूमि मृदा के ह्रास होने का क्या कारण है? भूमि को मिट्टी को कटाव करने का बाढ़ आता है तब ना मिट्टी का कटाव होता है, तो आपका क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। बताइए कि मरुस्थलीय मृदा किस राज्य में पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में, कर्नाटक में और महाराष्ट्र में। तो मरुस्थलीय मृदा हम बता दें आपको कि राजस्थान में क्या होता है, पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? तो राजस्थान में पाई जाती है। उसके बाद में आता है मैंग्रोव वन सबसे अधिक विस्तार कहाँ पर है? ठीक है, मैंग्रोव वन का सबसे ज़्यादा विस्तार क्या है आपको पूर्वोत्तर राज्य में है। ठीक है, पूर्वोत्तर राज्य में आपको पश्चिम पश्चिम चंपारण आ जाता है ना, पश्चिम बंगाल आता है, पश्चिम बंगाल आ जाता है, वहाँ पर मैंग्रोव वन पाया जाता है। ठीक है, उसके बाद में है डाकुओं की अर्थव्यवस्था का संबंध है किससे है ना, डाकुओं की डाकुओं की अर्थ अर्थव्यवस्था का संबंध किससे है? तो संसाधन के अनियोजित विद्रोहन से। ठीक है, संसाधनों क्या करता है उस लोग अनियोजित विद्रोहन करता है, उसको ले लेता है, उससे क्या करता है, डाकुओं की अर्थव्यवस्था से उसका संबंध है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए निम्नलिखित में कि किस राज्य में काली मिट्टी पाया जाता है ना, निम्नलिखित में से किस राज्य में काली मिट्टी आपको पाया जाता है? तो हम आपको बता दें कि निम्नलिखित में से किस राज्य में पाया जाता है, कमेंट करके बताइए आप लोग। झारखंड, राजस्थान, जम्मू कश्मीर या गुजरात में। तो आपको बता दें कि काली मिट्टी कहाँ पाया जाता है, तो काली मिट्टी आपको गुजरात में पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भूमि उपयोग आंकड़े के अनुसार दो हज़ार दो से दो हज़ार तीन में भारत में कितने प्रतिशत भूभाग पर वन क्षेत्र पाया जाता है? कितने प्रतिशत भूभाग पर वन क्षेत्र पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट हो जाएगा, बाईस दशमलव संतावन प्रतिशत भाग पर क्या होता है बताइए, भूभाग पर वन क्षेत्र पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए भारत में कितने प्रतिशत भाग मैदानी है बताइए, कमेंट कीजिए। भारत में कितने प्रतिशत भाग है जो मैदानी है? तो हम हमको बता दें कि तैंतालीस परसेंट भाग क्या है, मैदानी पाया जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक मृदा निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका है ना, कौन सा कारक है जो मृदा निर्माण में महत्वपूर्ण है? चट्टान, जलवायु, पेड़ पौधे या इनमें से सभी। तो हम आपको बता दें कि इसमें सब सही हो जाएगा, चट्टान भी हो। भाग गया, चलिए हम लोग यहीं पर थे, भाग गया है। चलिए इसी क्वेश्चन पर हम लोग थे कि भारत में कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदानी क्षेत्र पाया जाता है। तो आपको बता दें कि तैंतालीस परसेंट भूभाग पर पाया जाता है। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन था हम लोगों का, निम्नलिखित में से कौन सा कारक मृद निम्नलिखित में से कौन सा कारक जो मृदा निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है? तो इनमें से सब करेक्ट हो जाएगा, चट्टान हो जाएगा, जलवायु भी हो जाएगा, पेड़ पौधे भी हो जाएगा और इनमें से सभी करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इनमें से सब करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि काली मिट्टी किसकी खेती के लिए उपयुक्त होती है? काली मिट्टी कपास की खेती के लिए क्या होती है? उपयुक्त होती है। काली मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है। क्यों भाग जा रहा है भाई, इसको लो कर दे रहा है तो भी भाग जा रहा है। भारत में सबसे अधिक विस्तार किस मिट्टी का है? तो बता दें आपको कि जलोढ़ मिट्टी का सबसे ज़्यादा मात्रा में विस्तार है। भारत में सबसे अधिक विस्तार कौन सी कौन सी मिट्टी का है? तो जलोढ़ मिट्टी का है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि इनमें से बताइए इनमें से कौन सा स्थान स्थानबद्ध मिट्टी का उदाहरण है? स्थानबद्ध मिट्टी का उदाहरण है तो काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या लोटस मिट्टी या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें कि काली मिट्टी करेक्ट हो जाएगा। स्थानबद्ध मिट्टी का उदाहरण कौन सा है? तो काली मिट्टी आपका करेक्ट हो जाएगा। पुराने जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? पुराने जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं बोलिए? तो हम लोग बांगर बोलते हैं। और नई जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं? तो खादर कहते हैं। अगर पुरानी है जलोढ़ मिट्टी की बात करेगा तो क्या हो जाएगा आपका? बांगर हो जाएगा। और वही नई जलोढ़ मिट्टी की बात करेगा तो क्या हो जाएगा? खादर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो मिट्टी का पी एच मान कितना होना चाहिए? तो मिट्टी का पी एच मान क्या होता है? मिट्टी का पी एच मान सात होता है। पानी का पी एच मान क्या होता है? सात होता है। और मिट्टी क्या होता है? उदासीन होता है। क्या होता है? उदासीन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
<coughs> मिट्टी संरचना में मूल चट्टान के ऊपर कितनी परतें होती है? तो तीन परतें होती है। मिट्टी संरचना में मूल चट्टाने के कितनी ऊपर कितनी परत होती है? तो तीन परत होती है। इनमें से कहाँ जैविक मिट्टी नहीं पाया जाता है? बता दें आपको कि झारखंड में जैविक मिट्टी नहीं पाया जाता है, बाकी तमिलनाडु, उत्तराखंड और उड़ीसा में क्या होता है? पाया जाता है। <coughs> चलिए, World Life Fund for Nature के अनुसार भारत में कितने प्रतिशत भूमि कितनी भूमि निम्नलिखित हो चुकी है? क्या होती हो चुकी है? निम्नलिखित हो चुकी है। तो आपको बता दें कि तेरह करोड़ हेक्टेयर में क्या होता है, इसमें तेरह करोड़ क्या हो जाएगा? करोड़ सही हो जाएगा, आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। तो मृदा संरक्षण के लिए कौन कौन उपाय उपयोगी है? पशुओं की चराई पर नियंत्रण या समोच्च रेखाएं जुताई या खेतों में ह्यूमस लाना या इनमें से सभी। तो आपको बता दें कि सब जरूरी है इसमें। मृदा संरक्षण के उपाय के लिए, मृदा संरक्षण के उपाय के लिए आपको सब जरूरी है, क्योंकि पशुओं की चराई पर भी नियंत्रण करना होगा, समोच्च रेखाएं जुताई भी करना होगा, खेतों में ह्यूमस डालना भी होगा, इनमें से सब क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा आपका आंसर। चलिए, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र पर किस मिट्टी का विस्तार है? बताइए। जलोढ़ मिट्टी का सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन मिट्टी पाया जाता है? तो जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है। उसके बाद में आता है कि इनमें से किस राज्य में काली मिट्टी पाया जाता है? तो बता दें कि गुजरात में सबसे ज़्यादा मात्रा में काली मिट्टी पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? तो गुजरात में पाया जाता है, सबसे ज़्यादा मात्रा में काली मिट्टी पाया जाता है। उसके बाद बताइए आप लोग कि काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? तो काली मिट्टी को हम लोग रेगुर मिट्टी के नाम से भी हम लोग जानते हैं। काली मिट्टी को किस मिट्टी से जानते नाम से जानते हैं? तो रेगुर मिट्टी के नाम से हम लोग जानते हैं। चलिए अब हम लोग पढ़ने वाले हैं जल संसाधन से संबंधित प्रश्न को इसमें देखने वाले हैं। ठीक है, जल संसाधन से संबंधित प्रश्न को हम इसमें अब लेने वाले हैं। तो चलिए, हीराकुंड परियोजना किस नदी पर है बताइए? महानदी नदी पर है या गोदावरी नदी पर है या दामोदर नदी पर है या सतलज नदी पर है? तो आपको बता दें कि हीराकुंड बांध है कहाँ पर है? तो महानदी पर है। कहाँ पर है? महानदी पर, जो उड़ीसा में पड़ता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, भारत में सबसे बड़ा मानव निर्मित जलाशय कहाँ पर स्थित है? नागार्जुन सागर या कृष्ण सागर या गोविंद बल्लभ बल्लभ पंत सागर या गोविंद सागर। तो आपको बता दें कि भारत में सबसे बड़ा मानव निर्मित जो सागर है, मानव निर्मित सागर है, जलाशय है, जो कहाँ पर है? गोविंद बल्लभ पंत सागर ही है। क्या है? गोविंद बल्लभ पंत सागर ही है। उसके बाद में है कि सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित देश कौन सा है? सर्वाधिक बाढ़ पर प्रभावित देश बताइए कहाँ सबसे ज़्यादा बाढ़ कहाँ पर आता है? तो हम आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा मात्रा में बांग्लादेश में आता है, क्योंकि क्या है वहाँ पर जल का बहुत ज़्यादा स्तर बढ़ जाता है, वहीं पर सब नदियाँ जाकर गिरती है ना, इसलिए।
अधिकतर नदी गिरती है। कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में निहित है बताइए? तो छियानवे पॉइंट पाँच परसेंट क्या है जो जल महासागर में स्थित है, बाकी बहुत कम ही है हम लोग को पीने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग। तो प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है बताइए? तो पचपन परसेंट या साठ परसेंट या पैंसठ परसेंट या सत्तर परसेंट। तो प्राणियों के शरीर में जल की मात्रा की अगर हम लोग बात करें तो पैंसठ परसेंट क्या होता है, निहित होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए यहाँ से हम लोग क्वेश्चन को क्या करेंगे इसमें देखने वाले हैं। चलिए, खारे जल की सबसे बड़ी झील कौन सी है बताइए? बैकाल झील, लोनार झील या कैस्पियन सागर या मृत सागर। तो आपको बता दें कि खारे जल की सबसे बड़ी झील है जो क्या है, कैस्पियन झील है। ठीक है, विश्व में मीठे जल की सबसे बड़ी झील कौन सी है बताइए? तो ऑप्शन नंबर आपका सी बैकाल झील है जो क्या है, मीठे पानी का झील है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। विश्व में सबसे गहरी खारे खारे जल की झील कौन सी है? खारे पानी की झील, तो बैकाल झील करेक्ट हो जाएगा, ये तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं। कुल उपलब्ध जल में पीने लायक जल कितना परसेंट है बताइए? पीने लायक जल कितना है? तो अढ़ाई परसेंट ये आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए, मात्रम जितना भी धरती पर पानी है उपलब्ध है उसमें से हम लोग का अढ़ाई परसेंट ही क्या है पानी पीने वाला है। समुद्र में कितना परसेंट है? Ninety five point ninety six point five percent. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए, मीठे जल की सबसे ऊंची झील कौन सी है बताइए? मीठे जल की मीठे जल की सबसे बड़ी ऊंची झील कौन सी हो जाएगा? तो आपको बता दें कि सुप्रिया झील क्या हो जाएगा, करेक्ट इसका आंसर हो जाएगा। इसमें से राजस्थान की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? चंबल परियोजना, नागार्जुन सागर परियोजना या बीसलपुर परियोजना या भाखड़ा नंगल परियोजना। तो आपको बता दें इसमें से कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा? तो आपको चंबल नदी वाला परियोजना है करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। इनमें से किस परियोजना का मुख्य उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण करना है, यानी बाढ़ से बचाव करना है? चंबल परियोजना, कोसी परियोजना या भाखड़ा नंगल परियोजना या हीराकुंड परियोजना। तो कोसी परियोजना है, क्योंकि कोसी नदी के प्रभाव से हम लोग को बिहार पूरा तबाह हो जाता है, इसलिए वह ये कोसी परियोजना क्या है, बाढ़ नियंत्रण से संबंधित है। जल किस प्रकार का संसाधन है? चक्रीय संसाधन है, जैव संसाधन है, अजैव संसाधन है या अनवीकरणीय संसाधन है? तो इस बता दें कि चक्रीय संसाधन है। कैसा संसाधन है? चक्रीय संसाधन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। भारत में प्रयुक्त कुल जल का सबसे अधिक उपयोग किस क्षेत्र में होता है? उद्योग में, सिंचाई में, घरेलू उपयोग में, इनमें से कोई नहीं। तो बता दें कि सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन लोग हम लोग सिंचाई के लिए उपयोग करते हैं। पृथ्वी का कितना प्रतिशत भाग जल से आच्छादित है? तो बता दें कि लगभग में इकहत्तर परसेंट है जो क्या है, जल है पृथ्वी पर, और बाकी जो बच गया उनतीस परसेंट भाग पर क्या है, भूखंड है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
चलिए, निम्नलिखित में से दक्षिणी भारतीय राज्यों में किस राज्य में भूमिगत जल का उपयोग इसमें से कुल भूमिगत जल संभाव्य से अधिक है? आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? इसी करेक्ट हो जाएगा तमिलनाडु। फिर एक बार और देखिए हम लोग कि आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक में दक्षिण भारतीय राज्यों में से किस राज्य में भूमिगत जल का उपयोग सबसे अधिक है, भूमिगत जल से संभव से अधिक है? तो तमिलनाडु का करेक्ट हो जाएगा आपका। वन क्षेत्रफल में दी गई निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या है जो भारत में कुल वार्षिक वर्षा दर्शाती है? तो बता देगा आपको कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, चार हजार दर्शाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्या है कि गोदावरी, गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु में से बताइए इस नदियों में से कौन सी ऐसी नदी है जो सबसे ज़्यादा पुनः प्रतियोगी भूमिगत जल संसाधन करती है? तो ब्रह्मपुत्र करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय जल नीति किस वर्ष घोषित की गई थी बताइए? उन्नीस सौ संतानवे में, उन्नीस सौ तिरासी में या उन्नीस सौ सतासी में या उन्नीस सौ नब्बे में? तो राष्ट्रीय जल नीति किस वर्ष घोषित किया गया था? तो उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में घोषित किया गया था। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में किया गया था। चलिए कुछ और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चलिए, इंद्रपुरी जलाशय परियोजना किस राज्य में स्थित है बताइए? इंद्रपुरी इंद्रपुरी जलाशय परियोजना किस राज्य में स्थित है बताइए? तो आपको बता दें कि बिहार में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो बिहार में स्थित है। ठीक है, चलिए उसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखिए आप लोग कि प्रति व्यक्ति प्रतिवर्ष जल उपलब्धता की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? ठीक है, एक सौ बिरासीवां या सौवां या डेढ़ सौवां या एक सौ तैंतीसवां। तो आपको बता दें कि प्रति व्यक्ति प्रति व्यक्ति प्रतिवर्ष जल उपलब्धता की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान है जो एक सौ तैंतीस नंबर पर आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि देश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? ठीक है, देश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ पर होती है? तो आपको बता दें कि मासिनराम में होता है। पहले चेरापूंजी था जो अब नहीं है। देश की कुल विद्युत का कितना परसेंट हिस्सा है जो जल विद्युत से प्राप्त होता है? तो आपको बता दें कि सत्रह दशमलव उनचालीस परसेंट हिस्सा है जो क्या होता है, विद्युत से हम लोग प्राप्त करते हैं, जल विद्युत से। ठीक है, भारत में जल का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है कहाँ पर किया जाता है? तो सिंचाई में किया जाता है, ये तो पहले ही हम लोग देख चुके हैं। विश्व में के कुल आ, कुल जल संसाधन का कितना परसेंट भाग उपलब्ध है? तो आपको बता दें कि चार चार परसेंट ही जल संसाधन उपलब्ध है। ठीक है, क्योंकि समुद्र में है चल जाता है साढ़े छियानवे परसेंट के आसपास में, जिसमें से चार परसेंट में भी हम लोग पीने का उपयोग कितना है तो मात्रा में अढ़ाई परसेंट के आसपास में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। गंडक परियोजना कहाँ विकसित है? तो गंडक परियोजना तो बिहार में स्थित है। गंडक परियोजना कहाँ पर है? तो बिहार में है। चंबल परियोजना तो उड़ीसा में होना चाहिए, जो कोटा में पड़ता है ना, चंबल राजस्थान के कोटा में। ठीक ठीक। चंबल परियोजना की अंतर्गत तीन बांध, गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पर स्थित है? कोटा में स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बनी है? नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो कृष्णा नदी पर स्थित है।
उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए कि समुद्री क्षेत्र में राजनीतिक सीमा के कितने किलोमीटर तक का क्षेत्र राष्ट्रीय संपदा के अंतर्गत आता है? उन्नीस दशमलव दो किलोमीटर के अंतर्गत आता है। समुद्री क्षेत्र में राजनीतिक सीमा के कितने किलोमीटर तक का क्षेत्र राष्ट्रीय सीमा के अंतर्गत आता है? उन्नीस दशमलव दो किलोमीटर के अंतर्गत आता है। लेकिन तटरेखा के कितने किलोमीटर तक का क्षेत्र सीमा अपवर्जक आर्थिक क्षेत्र कहलाता है? तो आपको दो सौ नॉटिकल मील तक आता है। ठीक है, समझिएगा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों। चलिए, कौन सी नदी है जो भ्रंश घाटी से होकर जाती है? तो दो ठो नदी है, कौन कौन है? एगो ताप्ती है, एगो नर्मदा है। ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नर्मदा नहीं है इसलिए क्या हो जाएगा, ताप्ती करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कौन सी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है? बताइए। गोदावरी आपका करेक्ट हो जाएगा। और इसे बात करेगा तो सबसे बड़ा नदी कौन है? प्रायद्वीपीय नहीं रहेगा तब बताइए, गंगा नदी हो जाएगा। लेकिन प्रायद्वीपीय जब रहेगा तो क्या हो जाएगा? गोदावरी नदी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए, सिंधु जल समझौता कब हुआ था बताइए? उन्नीस सौ पचास में हुआ था या उन्नीस सौ पचपन या उन्नीस सौ साठ या उन्नीस सौ पैंसठ में? तो आपको बता दें कि सिंधु जल समझौता हुआ था जो उन्नीस सौ साठ ईस्वी में हुआ था। सिंधु जल समझौता कब हुआ था? तो उन्नीस सौ साठ ईस्वी में हुआ था। सांगपो किस नदी का उपनाम है बताइए? सांगपो ब्रह्मपुत्र नदी को ही हम लोग कहते हैं, इसका ही दूसरा नाम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। जल, कुल जल का कितना परसेंट भाग महासागरों में निहित है बताइए? कुल जल का कितना परसेंट भाग है जो महासागर में स्थित है? तो आपको बता दें कि छियानवे दशमलव छः परसेंट, छियानवे दशमलव पाँच परसेंट कहीं पर आ जाता है, कहीं पर छः परसेंट आ जाता है, लगभग यही आंसर। ठीक है, छियानवे परसेंट क्या है, छः परसेंट आंसर है। बाकी आपको पंचानवे दशमलव पाँच परसेंट नहीं है, छियानवे परसेंट नहीं है, लगभग मान के चलिए छियानवे दशमलव पाँच आएगा या छियानवे दशमलव क्या होगा, छः छः आएगा, वही आपको क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है बताइए? ऑप्शन नंबर वन है आपका नर्मदा, ऑप्शन नंबर टू है झेलम, ऑप्शन नंबर थ्री है सतलज या ऑप्शन नंबर डी ब्यास। तो आपको बता दें कि भाखड़ा नंगल जो परियोजना है कौन सी नदी पर है? तो सतलज नदी पर है। कहाँ पर है? सतलज नदी पर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कहाँ पर स्थित है? तुंगभद्रा, तुंगभद्रा, इरावती, चंबल या हीराकुंड। तो आपको बताते हैं दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना है जो तुंगभद्रा नदी पर स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग। प्राणियों के शरीर में कितना परसेंट जल की मात्रा रहता है? प्राणियों के शरीर में कितने परसेंट जल की मात्रा निहित होती है? तो आपको बता दें कि सिक्सटी परसेंट होता है। ठीक है, बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को क्या कहते हैं? नीला ग्रह कहते हैं। रिपीटेड क्वेश्चन है। चलिए देखिए, प्रति व्यक्ति प्रतिवर्ष जल उपलब्धता की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो तैंतीसवां स्थान है, एक सौ तैंतीस स्थान है। प्रति व्यक्ति जल उपलब्धता की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? तो एक सौ तैंतीस नंबर पर स्थान आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
जल वर्षा जल संग्रहण ढांचा हर घर में बनाना किस राज्य में कानून कानूनन अनिवार्य है? तो आपको बता दें कि राजस्थान में, क्योंकि वहाँ पर पानी का बहुत किल्लत है इसलिए। ठीक है। बिहार में अति जल दोहन के से किस तत्व की संकेंद्रण बढ़ा है? फ्लोराइड, क्लोराइड और आर्सेनिक या लौह का? तो बता दें आपको कि आर्सेनिक का। बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? तो आपको आर्सेनिक का हो जाएगा आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट में हम लोग क्या है पढ़ने वाले हैं इसमें, देखिए अब हम लोग पढ़ लेंगे तीसरा का नंबर में कि वन और व्यय प्राणी संसाधन, वन और व्यय प्राणी संसाधन हम लोग इसमें पढ़ने वाले हैं। चलिए इसमें हमको सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग को क्या है बोलिए, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग को क्या है बताइए। सबसे फर्स्ट है चिपको आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे बताइए। तो मेघा पाटकर नहीं, विनोबा भावे ये भी नहीं, कैलाश सत्यार्थी नहीं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सुंदरलाल बहुगुणा थे। इस तरह भी आपको अप्रोच करना है क्वेश्चन में। चिपको आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो सुंदरलाल बहुगुणा थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए यहाँ देखिए, संकटग्रस्त प्रजातियों के अंतर्गत व्यापार की बैठक हेन नगर में किस वर्ष आयोजित की गई थी? तो बता दें आपको कि दो हज़ार सात में किया गया था। संकटग्रस्त प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की बैठक हेन नगर, कहाँ पर? हेन नगर में, हाँ कहाँ पर किया गया था? जो हेन नगर में किया गया था, दो हज़ार सात में किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए यहाँ देखिए, वन किस प्रकार की संपत्ति है? नवीकरणीय है या राष्ट्रीय है या ए और बी दोनों है या गलत है? ये सभी गलत है। तो हम आपको बताते हैं कि वन नवीकरणीय के अंतर्गत भी आता है लेकिन राष्ट्रीय संपदा भी है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए सेकंड क्वेश्चन देखिए आप लोग कि फर्नीचर बनाने में किस किसकी लकड़ी का प्रयोग नहीं लाई जा सकती है? चीड़ का आता है कि नहीं आता है, कमेंट करके बताइए। उसके बाद में है मगोहनी, महोगनी, फिर रोजवुड या पाइन। तो आपको बता दें कि फर्नीचर बनाने के लिए इस सब का प्रयोग किया जाता है, लेकिन आपको चीड़ का प्रयोग नहीं किया जाता है, जिसके चलते चीड़ ही क्या हो जाएगा इसमें करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्लाईवुड का निर्माण किस देश ने शुरू हुआ बताइए। प्लाईवुड का निर्माण किस देश से शुरू हुआ है? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसमें? जर्मनी करेक्ट हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, प्लाईवुड का निर्माण किस देश से शुरू हुआ है? तो जर्मनी से ही शुरू हुआ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए यहाँ देखिए, निम्नलिखित में से कौन भारत को छोड़कर अन्य देश में दुर्लभ है? भालू और गीदड़, भाग और क्या बाघ और सिंह, हाथी और गधा, और उस बाद में बंदर और हिरन। भारत छोड़कर अन्य देश में दुर्लभ है, बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। भारत में भी क्या है, अच्छा से है। तो आपको बता दें कि इसमें कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा बोलिए? बाघ और सिंह।
इनमें से कौन शाकाहारी नहीं है बताइए? शाकाहारी नहीं है गैंडा, बारासिंगा या भेड़िया या हिरन। तो इसमें शाकाहारी के अंतर्गत तो हम लोग जानते हैं कि बारासिंगा भी है, वो क्या है? शाकाहारी ही है। नहीं नहीं ये मांसाहारी है, बारासिंगा क्या है? मांसाहारी है, बाकी सब क्या है? शाकाहारी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस पेड़ की लकड़ी बहुत कड़ी होती है? देवदार का या हेमलॉक का या सागवान का या बलूत का? तो बता दें कि देवदार का लकड़ी होता है क्या होता है? बहुत हार्ड होता है, बहुत कड़ा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। इनमें से कौन सा, जैसे कृषि क्षेत्र में अत्यधिक वृद्धि, बड़े पैमाने पर विकास कार्य होना या व्यापार में वृद्धि होना या पशुचारण एवं लकड़ी कटाई, इनमें से बताइए कि वन प्राणियों के विनाश का क्या कारण है? वन प्राणियों का विनाश का सबसे बड़ा मुख्य कारण क्या है? तो व्यापार की वृद्धि। व्यापार का वृद्धि है इसीलिए तो सब कुछ का दहन हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। वन नीति के प्रमुख उद्देश्य क्या है बताइए? छः हो जाएगा। वन नीति के प्रमुख उद्देश्य कितने हैं? छः हो जाएगा। इसका आंसर कितना हो जाएगा? छः करेक्ट हो जाएगा। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है बताइए? मयूर होता है। क्या होता है? मोर होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं वही होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। टेक्सोल का उपयोग होता है कहाँ पर किया जाता है? मलेरिया में, एड्स में, कैंसर में या टी बी में? बताइए टेक्सोल का उपयोग कहाँ पर किया जाता है? तो कैंसर के उपयोग में किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि वन्य जीव बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। वन संसाधन एवं प्रबंधन प्रबंधन की दृष्टि से वनों को वर्गीकृत किया गया है, कितने भागों में किया गया है? तो तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, उसके बाद में क्वेश्चन देखिए कि भारत में दो हज़ार एक की जनगणना, भारत में दो हज़ार एक की में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? बोलिए। तो उन्नीस दशमलव कितना था? सत्ताईस परसेंट था। चलिए क्वेश्चन देखिए, वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार है कितना परसेंट है? वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितना परसेंट भाग पर क्या होता है वन पाया जाता है? बीस दशमलव साठ परसेंट या बीस दशमलव पचपन परसेंट। ठीक है, या चलिए हाँ ये ना क्वेश्चन था, इधर बढ़ते हैं हम।
चलिए, या बीस परसेंट या देखिए बीस परसेंट या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें कि ऑप्शन नंबर बी कितना था जो आपको करेक्ट हो जाएगा। हाँ, तो बता दें कि वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितना परसेंट भाग पर क्या होता है, वन पाया जाता है? तो साढ़े बीस परसेंट लगभग मान के चलिए बीस दशमलव पचपन परसेंट के आसपास में क्या होता है, वन क्षेत्रफल पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग। चलिए ये क्वेश्चन देखिए, बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है बताइए? तो मात्र सात परसेंट भाग में ही क्या है, वन पाया जाता है। पूर्वोत्तर राज्यों के एक सौ अट्ठासी आदिवासी जिलों में देश के कुल क्षेत्र का कितना परसेंट प्रतिशत वन है? तो देश का कुल सात दशमलव ग्यारह प्रतिशत भाग में वन है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार पाया जाता है बताइए? मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा मात्रा में क्या है, वन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ अस्सी तक लगभग कितना वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र कृषि भूमि में परिवर्तित हुआ है बताइए? तीस हज़ार, पच्चीस हज़ार दो सौ, छब्बीस हज़ार दो सौ या पैंतीस हज़ार पाँच सौ। तो आपको बता दें कि छब्बीस हज़ार क्या हो जाएगा, दो सौ करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ अस्सी तक लगभग कितना प्रतिशत वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र कृषि में परिवर्तित हुआ है? वन से क्या हो गया, कृषि हो गया, लगभग छत्तीस हजार दो सौ किलोमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण पर उन्नीस सौ अड़सठ में कौन सा कंजर्वेशन हुआ था बताइए? अफ्रीकी कंजर्वेशन या वेटलैंड कन्वेंशन या विश्व आपदा कन्वेंशन, बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? तो आपको बता दें कि उन्नीस सौ अड़सठ में जो प्राकृतिक संसाधन पर संरक्षण पर उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था तो अफ्रीकी कन्वेंशन हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो अफ्रीकी कन्वेंशन हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि चरक का संबंध किस देश से था? म्यांमार से, श्रीलंका से, भारत से या नेपाल से? तो आपको बता दें कि भारत से था। कहाँ से था? भारत से था। <clears throat> ठीक है, चलिए दूसरा सेकंड क्वेश्चन देखिए, रणथंभौर और टाइगर रिजर्व किस राज्य में है बोलिए? तो राजस्थान पाया जाता है। रणथंभौर टाइगर रिजर्व है जो कहाँ पड़ता है? राजस्थान में पाया जाता है। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट कि वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम किस वर्ष परिवर्तित किया गया है? वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम किस वर्ष प्रस्तुत किया गया है? कमेंट कीजिए।
वन प्राणी संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पर आ, किया गया है? तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में किया गया है, ठीक है। कंचनजंगा रिजर्व किस राज्य में है? सिक्किम में पाया जाता है। कंचनजंगा कहाँ पर है? तो सिक्किम में है, ठीक है। उसके बाद में चिपको आंदोलन से संबंधित कौन थे? तो चिपको सुंदरलाल बहुगुणा थे, ठीक है। कुनैन कहाँ से लिया जाता है? तो सिनकोना के वृक्ष से लिया जाता है, जो मलेरिया में उपयोग में किया जाता है, ठीक है। मैंग्रोव वन का विस्तार सबसे अधिक कहाँ पर है? पूर्वोत्तर क्षेत्र में, पश्चिमी घाट में, सुंदरवन में या अंडमान निकोबार में? तो सुंदरवन करेक्ट हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि वन जीव एवं वन जीव एवं प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण का संबंध भारतीय संविधान की किस धारा से लिया गया है? तो आर्टिकल ट्वेंटी वन से लिया गया है, ठीक है। चलिए, हॉट स्पॉट की पहचान पर किसने जोर दिया है था बताइए? हॉट स्पॉट की पहचान पर किसने जोर दिया था बोलिए? चरक, नॉर्मन मेयर्स या अमर्त्य सेन या महबूब हक। तो आपको बता दें कि नॉर्मल नॉर्मन नॉर्मन मेयर्स ना, हॉट स्पॉट की पहचान पर नॉर्मन मेयर्स दिए थे, ठीक है, जोर दिए थे। साल किस वन का वृक्ष है? साल किस किस वन का वृक्ष है? तो ऑप्शन नंबर आपका डी, पतझड़ का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? राष्ट्रीय पशु की बात करें तो कौन सा हो जाएगा? टाइगर हो जाएगा, जो बाघ है, ठीक है। वन विस्तार की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है बताइए? दसवें नंबर पर आता है वन के हिसाब से, ठीक है। चलिए एक बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, थोड़ा लॉन्ग है लेकिन इसको भी देख लीजिए आप लोग। चलिए एक एन जी ओ की वानिकी रिपोर्ट के अनुसार उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में विश्व में कितने हेक्टेयर भूमि पर वन का विस्तार था? छः सौ, चार सौ, आठ सौ या पाँच सौ। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? चार सौ करोड़ हेक्टेयर पर हुआ हो जाएगा आंसर, ठीक है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है बताइए? मध्य प्रदेश में हो जाएगा। भारत में मुख्य रूप से कितने प्रकार का वन मिलते हैं? हम्म छह प्रकार का वन मिलते हैं, ठीक है। निम्न राज्यों में से किसमें वन का सबसे अधिक विस्तार है? तो सबसे ज़्यादा बात हम बोलते किए हैं तो मध्य प्रदेश में हो जाएगा सबसे ज़्यादा वन। बलूत की वन की विशेषता क्या है? ये पर्वतीय क्षेत्रों में पाया जाता है, उसे बलूत की बोलते हैं। इस प्रकार का वन कहाँ पाया जाता है? पर्वतीय क्षेत्रों में पाया जाता है।
चंदन का वन सबसे ज़्यादा कहाँ मिलता है? तो कर्नाटक में आया था। फिल्म में भी देखे होइएगा पुष्पा मूवी, उसमें आप लोग देख सकते हैं कि चंदन का उसमें तस्करी होता है, ठीक है, जो कहाँ पर हुआ था? कर्नाटक में हुआ था। ऐसे भी इसका आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटक हो जाएगा। अब बताइए कि निम्न में से कौन सा जानवर है जो केवल भारत में ही पाया जाता है? ठीक है, हरियाल है जो केवल भारत में पाया जाता है, लेकिन डॉल्फिन है सभी जगह होता है, अपना पटना में भी है और जगह भी है। कछुआ सभी जगह पाया जाता है, व्हेल भी सभी जगह पाया जाता है, लेकिन हरियाल क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, घड़ियाल बोलते हैं उसको, ठीक है। चलिए बताइए कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय नेशनल पार्क जो कहाँ पर स्थित है? तो बांधवगढ़ क्या है? मध्य प्रदेश में स्थित है। भारत में दो हज़ार एक एक की में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था? बताइए। तो उन्नीस दशमलव सत्ताईस परसेंट भाग पर क्या था? वन का विस्तार था। दो हज़ार एक में भारत में कितने भूभाग पर वन का विस्तार था? तो उन्नीस दशमलव सत्ताईस परसेंट भाग पर विस्तार था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब हम लोग देखेंगे इसमें क्या खनिज संसाधन के बारे में पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। चलिए, तो भारत में मुख्यतः किस प्रकार का कोयला पाया जाता है बताइए? एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। तो बता दें कि बिटुमिनस प्रकार का भारत में सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। <clears throat> कौन सा कोयला ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है? सबसे सर्वाधिक बढ़िया कौन मिलता है इसमें? सबसे अच्छा किस्म का आता है एंथ्रासाइट होता है, जो सबसे मस्त कोयला होता है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिटुमिनस करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा जगह है बोलिए? झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या गुजरात? तो झारखंड सबसे ज़्यादा हो जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा? झारखंड नहीं होगा, सबसे ज़्यादा मात्रा में उड़ीसा हो जाएगा करेक्ट इसका आंसर, ठीक है। बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन हो जाएगा? उड़ीसा। भारत की प्राचीनतम कोयले की खान कौन सी है? रानीगंज, झरिया, धनबाद या कोरबा? तो रानीगंज करेक्ट हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। निम्न में से कौन कार्बनिक खनिज है बताइए? कार्बनिक खनिज के अंतर्गत कौन है? तो कोयला इसमें कार्बनिक खनिज है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा अधात्विक खनिज नहीं है? तो इसमें सोना क्या हो जाएगा? अधात्विक खनिज नहीं है, ठीक। किस खनिज में भारत संपन्न है? किस खनिज में भारत संपन्न सुसंपन्न है बताइए? तो लोहा में भारत क्या है? सुसंपन्न है। इनमें से इनमें कौन लौह अयस्क नहीं है बताइए? तो एंथ्रासाइट है क्या है? लौह अयस्क नहीं है, ये कोयला का है। बाकी हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, लाइमोनाइट ये सब क्या है? लौह अयस्क के अंतर्गत आता है, ठीक है। भारत में लगभग कितने प्रकार के प्रमुख खनिज मिलते हैं बताइए? भारत में कितने प्रकार के प्रमुख खनिज मिलते हैं? तो आपको बता दें कि सौ प्रकार के मिलते हैं लगभग, ठीक है। किस प्रकार की चट्टानों में खनिजों का जमाव परतों में मिलता है बताइए? अवसादी। किस प्रकार की चट्टानों में खनिजों का जमाव परतों में मिलता है? तो अवसादी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, अवसादी प्रकार के चट्टानों में मिलता है, चट्टानों में, ठीक है।
चलिए, निम्नलिखित में से कौन लौह युक्त खनिज है? मैग्नीज, अभ्रक, बॉक्साइट या हीरा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मैग्नीज लौह युक्त खनिज है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में उपयोग करता है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी, सीमेंट में चूना पत्थर को क्या होता है? कच्चे माल के रूप में उपयोग हम हम लोग करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैग्नीज बॉक्साइट, अभ्रक और चूना पत्थर में कौन है जो लौहयुक्त खनिज का उदाहरण है? तो इसका मैग्नीज आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन हम लोग अभी देखे थे। निम्नलिखित में से कौन अधात्विक खनिज का उदाहरण है? अधात्विक खनिज सोना, टीन, ग्राफाइट, भले अभ्रक या ग्राफाइट। तो इसका सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, अभ्रक हो जाएगा, जो क्या है करेक्ट है। अधात्विक उदाहरण है, जो धातु के गुण इसमें नहीं है, ठीक है। मैग्नीज उत्पादन में भारत में विश्व में कौन सा स्थान रखता है? तो तीसरे नंबर पर मैग्नीज है जो उसका स्थान है, ठीक है, मैग्नीज का भारत में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, देश में तांबे का कुल भंडार कितना है बताइए? सौ करोड़ सौ करोड़ टन या एक सौ पच्चीस करोड़ टन या डेढ़ सौ करोड़ टन या एक सौ पचहत्तर करोड़ टन। तो आपको बता दें कि देश में तांबे का जो कुल भंडार है जो कितना है? एक सौ पच्चीस करोड़ टन है। लौह अयस्क का एक प्रकार है, किसका है? तो हेमेटाइट, लेकिन अच्छा ये तो कोयला का हो जाएगा, लेकिन इसका आंसर क्या हो जाएगा? हेमाटाइट हो जाएगा। ये कोयला का है। एंथ्रासाइट, लिग्नाइट, बिटुमिनस, ठीक है, पीट, ये सब क्या है? कोयला का प्रकार हो जाता है। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आपको कर्नाटक हो जाएगा सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य में। छत्तीसगढ़ भारत का कितना प्रतिशत लौह अयस्क उत्पादन करता है बताइए? बीस परसेंट करता है लगभग, ठीक है। एक टन इस्पात बनाने में कितने मैग्नीज का उपयोग होता है बताइए? एक टन इस्पात बनाने में कितने मैग्नीज का उपयोग होता है? पाँच के जी, दस के जी, पंद्रह के जी या बीस के जी। तब बता दें कि एक टन इस्पात बनाने में लगभग दस ग्राम, ठीक है, दस के जी होना चाहिए लगभग, ग्राम लिखा है, ग्राम नहीं होना चाहिए, के जी होना चाहिए। दस के जी लगभग में क्या है लग जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़ीसा किस खनिज से सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है? तो अब अब उड़ीसा में मैग्नीज का उत्पादन सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अल्युमिनियम बनाने के लिए किस खनिज का आवश्यकता पड़ती है? मैग्नीज का, टीन का, लोहा का या बॉक्साइट का? बताइए कौन सा आंसर होगा इसका? बॉक्साइट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एल्युमिनियम बनाने में सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन चीज़ का प्रयोग करते हैं हम लोग, बोलिए? तो बॉक्साइट का करते हैं। चलिए चलिए, बिहार झारखंड बिहार झारखंड में देश का कितना प्रतिशत अभ्रक का उत्पादन होता है? तो बता दें कि अस्सी परसेंट होता है। ठीक है। शैलों के अपघटन में शैलों के अपघटन में कौन सी खनिज बनता है? बाद में सिकरा हुआ एक अप अपघटित पिंड सा रह जाता है। बताइए, इसका बी के आंसर करेक्ट हो जाएगा, बॉक्साइट करेक्ट हो जाएगा। ठीक है। भारत में भारत भारत में प्राप्त सबसे महत्वपूर्ण धात्विक खनिज कौन सा है? बताइए। लोहा। चलिए, तांबा के उत्पादन में किस राज्य में सबसे अधिक महत्वपूर्ण स्थान है? बताइए। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या तमिलनाडु। तो आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में तांबा सबसे ज़्यादा तांबा उत्पादन में सबसे आगे है, महत्वपूर्ण स्थान है इसका। अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? बताइए। आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा अभ्रक उत्पादन किया जाता है। इस ऑप्शन में अभ्रक की के, कितनी किस्में होती है? तो दो किस्में होती है। उसके बाद में देखिए कि बैलाडीला जो स्थान है कौन सा खनिज निकाला जाता है? बैलाडीला लौह अयस्क निकाला जाता है। अच्छा, बैलाडीला जो स्थान है वहाँ से लौह अयस्क निकलता है ना, लोहा निकलता है। ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए, कटनी कटनी खनिज प्राप्ति स्थान किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में। ठीक है। सिलिकोसिस नामक दमघोटू बीमारी किस में होती है? खदान कर्मियों में कर्मियों में या रेल कारखानों में, विस्फोटक कारखाना में या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें कि खदान कर्मियों को होता है ये वाला सिलिकोसिस नामक जो दमघोटू बीमारी होती है। ठीक है, कहाँ पर होता है? खदान कर्मियों को होता है, जो खदान में काम करते हैं उसको होता है। चलिए, निम्नलिखित में किस खनिज के साथ प्राकृतिक गैस पाई जाती है? बताइए। कोयला, चूना पत्थर, पेट्रोलियम या यूरेनियम। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? सी करेक्ट हो जाएगा, पेट्रोलियम इसका करेक्ट क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। बताइए, कन्नड़ शब्द कुद्रेमुख का क्या अर्थ होता है? बताइए, कन्नड़ शब्द कुद्रेमुख का क्या अर्थ होता है? तो घोड़े के मुख के समान होता है। क्या होता है? घोड़े के मुख के समान होता है। यही आंसर हो जाएगा इसका।
पीतल बनाया जाता है, पीतल कौन से से बनाया जाता है? तांबा और जस्ता से बनाया जाता है, ठीक है। लौह अयस्क का इसका आंसर याद कीजिएगा, तरीका बनाइएगा, लिखिएगा पी ता जी, ठीक है। यानी जो पी से पीतल बनता है किससे बनता है? तो तांबा और जिंक से बनता है। ये आप कॉन्सेप्ट याद कीजिएगा, ये वाला क्वेश्चन याद रहेगा आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लौह अयस्क का उपयोग किस उद्योग में होता है, किया जाता है, बताइए? इस्पात उद्योग में किया जाता है, ठीक है। लौह अयस्क का जो उपयोग है जो किस उद्योग में किया जाता है? तो इस्पात उद्योग में किया जाता है। बंगाली रूबी नामक अभ्रक कहाँ मिलता है बताइए? झारखंड में मिलता है, ठीक है। कोयले का सर्वोत्तम प्रकार क्या है? तो एंथ्रासाइट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा अधात्विक खनिज है? सोना, टीन, अभ्रक या निकल। तो अधात्विक खनिज की बात करेगा तो कभी भी आप मानिएगा अभ्रक को ही मानिएगा, ठीक है। निम्न से सबसे अधिक कठोर खनिज कौन सा है बताइए? सबसे ज्यादा कठोर, हीरा से ज्यादा कठोर कौन हो सकता है भाई, ठीक है।